नमस्कार दोस्तों आप देख रहे करे निउस मैं हूँ आपके साथ से आक्षी अमेरिका हुआ दुनिया भर में आलोचना का शिकार अपने सुआर्थी व्यवार से जानिये कैसे अमेरिका के राशपती डुनाल ट्रम ने चीन की तरफदारी का आरोप लगाते हुए डवलो एचो की फणिंग रोकनी की बात कही थी अब फणिंग रोकनी के इस कदम की उमर में अलोचना हो रही है सीखने में क्रोना वाइरस से संभावितों को संख्या बढ़कर 20 लाख के पार हो गई है जबकि इस जान लेवा वाइरस से अब तक 1,26,000 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है अमेरिका में क्रोना वाइरस से सबसे जादा लोग शिकार हुए है जहां 25,000 से ज़ादा लोग दम तोड़ चुके हैं इस बीच करोना महामारी फैलने के लिए जिमिदार मानते हुए विश्विस्वास संगटन डवलू एचो को फंडिंग रोकने के अमेरिका राजपती डुनाल ट्रॉम के पैसले पर दुनिया के कई देशों ने नाराजगी जाहिर की है अमेरिका के इस कदम के चीन और रूस सहिट दुनिया के कई देशों ने भी अलोशना की है रूस के विदेश मंतरी संगई रियान कोव ने कहा कि अमेरिका राश्पती डोनार्ट ट्रम की विश्व स्वास संगतन की फंडिंग पर रोग वेश्चिक महमारी को लेकर एक स्वार्थी प्रतिक्योर्या को जाहिर करता है समचार एजेंसी टी ए एस एस के अनुसार विदेश मंत्री सेंगई रियान को ने बुद्वार को कहा हम वाशिंग्टन की कल की घोशना को डबलू एचो की फंडिंग को रोगने के रूप में देखते हैं यह अमेरिका अधिकारियों के लिए बहुत ही स्वार्थी दृष्टिकोर्या का संकेथ है वहीं डबलू एचो ने महा निदेशक ट्रेडोस एड़नोम गैबीस का बयान भ बचाना और वाइरस के प्रिसार पर जोड़ देना ट्रेडोस एड़नोम गैबीस ने जारी बयान में कहा क्रोणा वाइरस के बारे में हमने अब तक यह जाना है कि जितनी जल्दी स्वस्थ लोगों के बारे में पता चलता है जाच की जाती है उन्हें आइसूलेट किया जा वाइरस तेजी से फैर रहा है अमेरिका का यह कदम सहयोग को बंदित करेगी चीनी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता ने कहा कि चीन अमेरिका द्वारा डवलुएचो की फंडिंग रोकने से चिंतित है आपको बता दे कि अमेरिका की राश्पती डोनाल ट्रम ने चीन की स्काइब कीजी